तो Namaskar doston, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Explain4u में। आज के इस वीडियो में हम आपको सिखाने वाले हैं भाग करना यानी divide करना। डिवाइड वाले क्वेश्चन आप सबको आते तो होंगे, जैसे दो से आठ को भाग देना, चार से सोलह को भाग देना। इन संख्याओं को भाग देना कठिन नहीं होता क्योंकि छोटी मोटी संख्याओं के टेबल बनाकर हम डिवाइड कर सकते हैं, पहाड़ा बना सकते हैं। पर क्या होगा अगर पहाड़ा बड़ा आ जाए, जैसे उनचालीस के पहाड़े में हमें चार सौ अड़सठ को लाना है, कितनी बार में आएगा, भाग देके देखना पड़ेगा। तो क्या हमें इतना बड़ा टेबल याद करने की ज़रूरत है? तो नहीं, यहाँ पर एक अनुमान करने वाला तरीका काम में लिया जाता है, मतलब एक अजम्पशन लिया जाता है कि यह संख्या लगभग चालीस के पास ही है ना, केवल एक ही तो कम है, मतलब हम इसको चालीस मानकर हल कर सकते हैं। अगर हम इसको चालीस माने तो चालीस के पहाड़े में छियालीस कितनी बार में कटेगा, या तो छियालीस या उससे छोटा कोई नंबर आ जाए, तो चालीस एक कम चालीस और चालीस दूनी हो जाएगा अस्सी, अस्सी लेंगे तो ये ज़्यादा ही हो जाएगा, तो चालीस एक कम चालीस मतलब एक ही बार में हम काट सकते हैं। तो हमें वो पता चल गया नंबर कि चालीस से छियालीस को जो है ना वो एक ही बार में भाग दिया जा सकता है। अब यहाँ पर सोने पे सुहागा हो जाता है। अगर आपको वो नंबर पता चल गया कि एक बार में कट रहा है तो करना कुछ भी नहीं है, इस नंबर का उस वाले नंबर से जिससे भी आपको भाग लगाना था उसमें मल्टीप्लाई कर दो। आ जाओ करते हैं, एक का गुणा कर दो उसमें उनचालीस में, तो उनचालीस ही आएगा, यानी थर्टी नाइन ही आ जाएगा। अब आप घटाते हो तो यहाँ पर इन दोनों नंबरों को घटा लो, माइनस कर दो। छियालीस में से नौ जाएंगे तो कितने बचेंगे, यहाँ बचेंगे सात। ओके, अब आपको क्या करना है, फिर से भाग देने लग जाना है। उनचालीस के पहाड़े में ये जो छोटा नंबर है ना सात, ये नहीं आने वाला, पर ये एक बड़ा नंबर है और ये एक छोटा नंबर है। अब इसमें भाग लगेगा नहीं, तो हम क्या करते हैं, ऊपर से कोई नंबर उतारते हैं। ऊपर क्या लिखा है, आठ लिखा हुआ है, आठ को हम यहाँ नीचे उतार लेंगे। तो यहाँ नीचे आठ को उतारने के बाद यह संख्या इठहत्तर हो गई है। अब हमें फिर से वही तरीका आजमाना है कि चालीस के पहाड़े में लगभग ये अस्सी है, लगभग अस्सी के आसपास की ये संख्या है इठहत्तर, तो चालीस के पहाड़े में अस्सी कितनी बार में आएगा, यह आएगा दो बार में, चालीस दूनी अस्सी। तो यहाँ पर हमें पता चल गया वो नंबर कि दो बार में कटेगा। अब आपको वह संख्या पता चल जाती है तो आप क्या करते हो, वही पुराने वाला तरीका कमेंट में बता दो क्या करते हो, मल्टीप्लाई करते हो सर जी। ये जो नंबर पता चल गया ना, इसका मल्टीप्लाई करते हो, इसमें कर देते हैं, दो का मल्टीप्लाई नौ में करेंगे, दो नम हो जाएगा अट्ठारह, अट्ठारह के आठ हासिल का एक, दो का गुणा तीन में करेंगे, दो तिया छः और हासिल का एक जोड़ेंगे तो छः और एक हो जाएगा सात। लीजिए दोस्तों, यहाँ पर इसको माइनस कर देते हैं, इठहत्तर में से इठहत्तर जाएगा तो यहाँ पर शेषफल आ जाएगा आपका जीरो। कितना आ गया? शेषफल आ गया जीरो यानी शून्य, और जो आपका आंसर है वो निकल के आ गया है बारह। अगर आपको ये मेथड समझ में आ रही है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताना कि जी सर जी ये अनुमान करने वाली मेथड हमारे थोड़े-थोड़े समझ में आ रही है। किसी संख्या का पहाड़ा नहीं आए तो आप बस उतना करो कि उसके आसपास कौन सा ऐसा नंबर है। जैसे उनचालीस का तो नहीं आता पहाड़ा, लेकिन चालीस का पहाड़ा आसान है, उसको चालीस मानकर हमने सॉल्व करने की ट्राई करी, अनुमान लगाकर ट्राई किया, और जैसे जैसे यहाँ नंबर पता चलते गए उनका मल्टीप्लाई करके घटाते चले गए। आइए एक और सवाल करता हूँ ताकि आपको प्रैक्टिस में आ जाए। पहले तो आप लाइक का बटन दबा के मुझे एक प्यारा सा कमेंट लिख दो कि आपको यह वीडियो कैसा लग रहा है। आइए एक और सवाल ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए मेथड। और हाँ, अगर नए हो तो सब्सक्राइब भी जरूर कीजिएगा, बेल आइकन दबाकर, क्योंकि आपके सारे वीडियोस आपको टाइम पर मिले, इसलिए बेल आइकन दबाना भी ज़रूरी हो जाता है। अब दोस्तों यहाँ पर हमने एक ऐसा सवाल लिया है जिसको देखकर ही थोड़ा पसीने छूटने लगेंगे, क्योंकि यहाँ पर 112 का भाग करने वाले हैं 3136 में। अब 112 का पहाड़ा तो हमें नहीं आता होगा, लेकिन आपके सर जी ने आपको वो मेथड बताई है कि 112 ये संख्या किसके आसपास आती है। ये संख्या लगभग 100 के पास की है, हम इसको 100 मान लेते हैं कि भैया 100 का पहाड़ा है, ये पूरा का पूरा 100 लिखा है यहाँ पर। 100 के पहाड़े में यह जो संख्या है 313, इसको भी 300 ही मान लो। 100 के पहाड़े में 300 कितनी बार में आएगा? तो जाहिर सी बात है ये लगभग 3 बार में आ जाएगा। कितनी बार में आ जाएगा? लगभग 3 बार में कट सकता है। लेकिन पहले हम ट्राई तो कर लें कि 3 बार में कट भी रहा है या नहीं, बड़ी संख्या तो नहीं आ जाएगी। देखते हैं, 112 लिखा है, हमने कहा कि 3 बार में कट सकता है। चलिए 3 का गुणा करके ट्राई करते हैं। 3 दूनी छः, तीन एकम तीन और इधर भी तीन एकम तीन, यहाँ पे 336 आया है। यह नंबर अगर हम यहाँ उतार देंगे ना, 336 अगर आप यहाँ उतार दोगे तो समस्या क्या होगी कि ऊपर वाली संख्या से इसे घटाना पड़ता है ना, तो हम घटा ही नहीं पाएंगे क्योंकि ऊपर वाला नंबर छोटा है 313 और नीचे वाला नंबर बड़ा है 336। मतलब आपने जो पहाड़ा कहा है अनुमान लगा के कि 3 बार में कटेगा, वो 3 बार से नहीं कट रहा, ज़्यादा नंबर आ रहा है। हम उसको 2 बार लेके ट्राई करते हैं, एक बार 2 लेंगे। मैंने जानबूझ के आपके सामने गलती करी है ताकि आप भी कभी गलती करो तो ये वाला स्टेप आपको याद हो जाए कि जब हम अनुमान लगाकर भी कभी-कभी बड़ा नंबर लिख लेते हैं तो हमें छोटा वाला टेबल पढ़ना पड़ेगा। अनुमान लगाने से अगर बड़ा नंबर आ रहा है, घटाने में दिक्कत आ जाएगी, इसीलिए फिर हम क्या करेंगे, 3 से गुणा किया तो अब हम उससे छोटा नंबर से गुणा करेंगे, 2 से गुणा करेंगे, यानी यहाँ पर लगभग 2 बार में कटेगा। कितनी बार में कटेगा? 2 बार में कटेगा। यहाँ पर मैंने जानबूझ करके आपके सामने मिस्टेक करी है।
ताकि आप इस मेथड में कुछ कुछ जो बारीकियां हैं उनको आप मद्देनज़र रख के चलो, है ना, एकदम अंधेरे में ना रह के चलो। सारी चीज़ों को कैलकुलेट करते करते हम सीखने वाले हैं। I hope आप मेरी बातों को समझ पा रहे होंगे। गलतियां नहीं करेंगे तो हम उनको सुधार कैसे करेंगे, इसीलिए तो हमें पता चल गया कि तीन बार में नहीं कटेगा ये, तीन बार में तो ज़्यादा नंबर आ जाएगा, तीन सौ छत्तीस आ जाएगा। तो दो बार से हम काट के देखते हैं। चलिए अब यहाँ पर दो से कटेगा तो दो का इस पूरे नंबर से गुणा कर देते हैं। दो का दो में गुणा करेंगे, दो दूनी चार, दो का एक से गुणा करेंगे, दो एक कम दो, फिर दो का एक से गुणा करेंगे, दो एक कम दो। लीजिए इस बार यह नंबर आपस में कट जाएंगे, यानी कि माइनस हो जाएंगे, क्योंकि यह नंबर छोटा है, तीन सौ तेरह में से घट जाएगा। चलिए घटा लेते हैं। तीन में से चार नहीं जा रहा तो हम इसे तेरह मान लेंगे। तेरह में से चार जाएगा तो कितना बचेगा, तेरह में से चार जाएगा तो दोस्तों नौ बचेगा। आपने यहाँ से एक उधार दिया था तो यहाँ पर तो कुछ भी नहीं, केवल जीरो बचा था। देखिएगा जीरो में से दो नहीं जा सकता, आप अगले नंबर में से उधार लोगे तो यहाँ दो बच जाएगा और एक उधार चला गया तो ये हो गया एक पे जीरो दस, दस में से दो गया तो यहाँ बचेंगे आठ, और यहाँ दो में से दो गया तो यहाँ तो बचेगा जीरो, यानी एटी नाइन बचा है आपका यहाँ पर। अब आपको एक सौ बारह के पहाड़े में एटी नाइन को देखना है, यानी लगभग ये सौ के आसपास है। सौ के पहाड़े में आपको देखना है कि नब्बे के आसपास का नंबर कितने बार में आता है। सौ के पहाड़े में नब्बे नहीं आएगा क्योंकि नब्बे छोटा नंबर है, यानी हमें इसको बढ़ाना पड़ेगा। कैसे बढ़ाएंगे, अगला नंबर जो लिखा है ना उसको उतार देंगे नीचे। अगला नंबर है छः, उसको हमने उतार दिया नीचे, तो यह संख्या आठ सौ छियानवे बन गई है। अब सौ के पहाड़े में लगभग आठ सौ चाहिए तो कितनी बार में कटेगा, आठ बार में लगभग कटेगा, क्योंकि यहाँ पर आगे लिखा है आठ और पीछे अगर हम मान के चले कि दो जीरो है तो सौ के पहाड़े में आठ सौ जो है वो आठ बार में आ जाएगा। मतलब हम यहाँ आठ से गुणा करके देखते हैं क्या आता है। आठ से गुणा करेंगे दो में, आठ दूनी सोलह की छः, हासिल आ गई यहाँ पर एक, फिर आठ एक कम आठ और हासिल का एक जोड़ा तो हो गया नौ, फिर आठ का गुणा एक से करेंगे आठ एक कम आठ। लीजिए दोस्तों पूरा फिक्स नंबर ही आ गया है माइनस करने के लिए। यहाँ पर आठ सौ छियानवे में से आठ सौ छियानवे जाएंगे तो पूरा जीरो बचेगा, सारे नंबर कट गए यहाँ पर, तो शेषफल आ गया आपका जीरो, और जो भाग देने पे आपका आंसर आया ना वो आंसर आपका है अट्ठाईस। यानी आपने इस संख्या का बड़ी आसानी से केवल अनुमान लगाकर ही आप भाग देना सीख गए हो। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो कैसा लगा ये कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मैं जानता हूं कि अनुमान लगाने में आपको शुरू-शुरू में थोड़ी दिक्कत हो सकती है, बट जैसा मैंने बताया कि आप गुणा करके ट्राई करो, अगर बड़ा नंबर आ जाए कभी यहाँ पर तो घटा नहीं पाओगे, तो आप छोटा टेबल लेके ट्राई करना, मतलब छोटे संख्या लेके गुणा करना। I hope video पसंद आया होगा तो एक लाइक जरूर कीजिएगा और नए हो तो सब्सक्राइब करके हमें बताइएगा कि आपको हमारे और वीडियोस कैसे लगते हैं। और यहाँ पर सारे वीडियोस आपको शो हो रहे होंगे, आप उन वीडियोस को भी देख सकते हो। अगर डाउट आ रहा है भाग करने में, डिवाइड देने में, तो डिस्क्रिप्शन में और वीडियोस दे दूंगा, आप लोग देख लीजिएगा। Thank you so much video को पूरा देखने के लिए।